हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि आप जब Laptop परचेज़ करना चाहते हैं तो उसको आपको अपनी नीड्स के हिसाब से कैसे परचेज़ करना चाहिए। तो बेसिकली इस वीडियो में आप यही देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप आपको पता होगा जब आप Laptop ले देखने जाते हैं, खरीदने जाते हैं, तो आप सोचते होंगे यार हमें कॉस्टली वाला Laptop खरीदना खरीदना चाहिए या फिर एक अपना Budget में खरीदना चाहिए। बेसिकली दोस्तों, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। आपको अपनी नीड्स के हिसाब से आपको Laptop को परचेज़ करना चाहिए। कल को ऐसा ना हो कि आप बहुत कम Budget वाला Laptop खरीद लें और आपकी नीड्स नेसेसरीज, आपकी जो वर्क करने वाले हैं उस पर बहुत ज़्यादा करने वाले हैं या फिर हैवी ऐप्स चलाने वाले हैं, तो उसमें आप एप्लीकेशन से आपकी रन ना हो और आपको उसमें बाद में पछताना पड़े कि यार ये तो मैंने इतना Budget में खरीदने के बाद भी मेरा Laptop मुझे अपनी अच्छी आउटपुट नहीं दे पा रहा है। तो बेसिकली उसके कुछ कैटेगरीज होती हैं जिसकी आप जिस आपकी जिस जैसी नीड्स हैं उसके हिसाब से आपको Laptops मार्केट में अवेलेबल मिलेंगे, बट आपको इसकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहले आप देखेंगे जैसे कि आपको जो आपकी नीड्स होती है बेसिकली एवरीडे यूज़ के लिए चाहिए आपको। तो जैसे कि आप रोज़ नेट चलाना नेट चलाएंगे, उसमें न्यूज़ देखनी है, इस पर वीडियोस देखनी है आपको, तो उस टाइप का आपको Laptop चाहिए। आप जैसे दिन दिन में तीन चार घंटे या पाँच घंटे इसको यूज़ करना चाहते हैं तो उस टाइप का Laptop चाहिए। या फिर आपको, आप Student हैं, आप टेन प्लस टू या फिर ग्रेजुएशन कर रहे हैं, आपको इसमें आपको क्या क्या चाहिए इसमें इसमें हम डिस्कस करेंगे आगे जाके। बिल्कुल अभी अभी हम कैटेगरीज डिस्कस कर रहे हैं इसकी, Laptops की कैटेगरीज क्या क्या होती हैं। Student स्टूडेंट्स के लिए चाहिए या फिर आपको चाहिए एंटरटेनमेंट्स के लिए, ठीक है। जैसे आपको वीडियोस देखनी है, आपको अच्छे ऑडियो आउटपुट चाहिए उसके लिए चाहिए, या फिर आपको बिज़नेस के लिए चाहिए, अपने वर्क के लिए चाहिए, प्रेजेंटेशंस होती हैं उन पे जाने के लिए चाहिए, या आप कौन से ब्रांड्स खरीदने चाहिए, कौन से ब्रांड्स का Laptop खरीदना चाहिए बेसिकली, तो उसमें हम आपको बताएंगे आगे जाके। और अगर आप ट्रैवल ज़्यादा करते हैं बेसिकली, तो आपको वो उसकी कैसी आपको नीड्स के हिसाब से आपको ट्रैवल के लिए एक Laptop आपकी कैटेगरी में आएगा। और आपका लास्ट है सिक्स्थ Gaming. Gaming अगर आपके शौकीन, आप गेम्स खेलने शौकीन हैं, हैवी गेम्स चलाते हैं, तो उसके लिए आपको कौन सा Laptop लेना चाहिए। तो इसी इस कैटेगरीज को हम डिटेल में डिस्कस करते हैं आगे। जैसे हम जैसे देखें कि एवरीडे यूज़ जो Laptops होते हैं वो आपको स्पेसिफिकेशंस उनके क्या क्या बेसिकली आपको होनी चाहिए जो आप मार्केट में देखने जाएंगे। पहली कैटे पहला तो आपको स्पेसिफिकेशन उसमें चाहिए कि 15.6 की जो स्क्रीन है वो होनी चाहिए, रिकमेंडेड है, क्योंकि लार्ज स्क्रीन होगी तो आपको देखने में मज़ा आएगा, आपको उसमें क्या हो रहा है। बेसिकली आपने पाँच से छः घंटे उसको स्पेंड करना है टाइम डेली का, तो आपको ये होना उसमें बहुत ज़रूरी है स्क्रीन साइज़। उसके बाद उसमें जो इंटरनेट की स्पीड होगी उसमें कोई इशू नहीं रहना चाहिए, नॉट रिस्पॉन्डिंग का इशू नहीं रहना चाहिए। आप उसमें अच्छी प्रोसेसिंग वाला Laptop होना चाहिए जिसका बेसिकली, और, और उसमें मिनिमम जो रैम होनी चाहिए वो रिकमेंडेड है फोर जी बी रैम होनी चाहिए। और उसमें जो उसका बैटरी बैकअप है बेसिकली दोस्तों वो अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आपको जैसे मैंने बताया कि अगर पाँच छः छः घंटे आपने यूज़ करना भी है तो आप ये नहीं कि आप चार्जिंग पे लगा के बैठे रहें, आप किसी ड्राइंग रूम में बैठना है या आपको कहीं पे बेडरूम में बैठना है, आप वहाँ पे कंफर्टेबली होकर आप उसको चला सकें, जो जो जिसके कारण उसका बैटरी बैकअप होना बहुत अच्छा ज़रूरी है। और एक और चीज़ उसमें जो कीबोर्ड की जो क्वालिटी होनी चाहिए और वो अच्छी होनी चाहिए, और जो उसकी मतलब कि कहने का मतलब लुक लुकिंग वाइज भी अच्छा होना चाहिए, अट्रैक्टिव सा होना चाहिए। उसकी जो कीज़ होती हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल होनी चाहिए, ये नहीं हार्ड कीज़ हों काफ़ी, मतलब कि आपको प्रेस करने में भी थोड़ी दिक्कत हो, ऐसा नहीं होना चाहिए उस Laptop में खासकर। और पहली बात तो दोस्तों, आप एवरीडे यूज़ करते हैं तो आपको यही रहती है कि हम वो Budget में हो। तो ये सारी जो मिनिमम स्पेसिफिकेशंस, जो बेसिक स्पेसिफिकेशंस हैं एवरीडे यूज़ Laptops के लिए, वो यही हैं दोस्तों। इनको आप ध्यान में रख के, आप इस चीज़ को ध्यान में रख के आप अपना Laptop ले सकते हैं। और दूसरा है जो Students हैं, बेसिकली Students के लिए क्या क्या होना चाहिए, क्योंकि उनको काम करना होता है, अपने स्टडीज़ का काम करना होता है, तो उनको क्या करना चाहिए, उनको क्या होना चाहिए, उनको स्क्रीन साइज़ से इतना नहीं मैटर करता, उनकी स्क्रीन साइज़ फोर्टी इंच होगी तो चल जाएगा, ऐसी बात नहीं है। मिनिमम फोर्टी इंच होनी चाहिए और फिफ्टीन पॉइंट सिक्स हो तो वेल एंड गुड है, बट फिफ्टीन फोर्टीन इंच भी चली जाएगी। और आपका जो बेसिकली Laptop का जो वेट है वो लाइट वेट होना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि आपको उसको लैब पे भी रख सकते हैं आप उसको, मतलब कि Students को तो ये रहता है ना कि अभी यहाँ चलाया अभी वहाँ चलाया, तो उसको कैरी करना बेसिकली ईजी होना चाहिए, Laptop का वेट ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसमें तीसरी चीज़ जो है, जो उसमें एम एस ऑफिस का जो सॉफ्टवेयर होगा दोस्तों, वो जेन्युइन होना चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट की परचेज्ड होनी चाहिए, उसमें इनबिल्ट होना चाहिए, जिससे आप Word, Excel, PowerPoint, PPT सब कुछ बना सकें और आपको कोई इंटरप्ट ना आए बीच में कि आपको परचेज़ की करनी है, ऐसा करना है। बिल्कुल आपको नॉन स्टॉप आपको आउटपुट मिलेगी। तो आपको उसमें basically M S Office genuine purchase या फिर शॉपकीपर आपको स्कीम दे या फिर आप उसमें परचेज़ करा हुआ इनबिल्ट होना चाहिए, ज़रूरी चाहिए। और उसमें आपको बेसिकली तो दोस्तों Students होते हैं उनको तो Budget में ही ये चीज़ चाहिए होती है, तो Budget में हो तो वेल एंड गुड है। और अगर उसमें एच डी वेबकैम हो तो बहुत ही बढ़िया होगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपने कहीं बाहर बैठे हैं अपने फ्रेंड से डिस्कस करना है किसी टॉपिक पे या चैट करनी है या फिर कॉन्फ्रेंसिंग पे उसको लेके आप करना चाहते हैं, तो एच डी वेबकैम होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आप अगर जब तक उसमें कॉन्फ्रेंसिंग में आपको अगर आउटपुट अच्छी नहीं आएगी कैमरे से तो आपको समझ भी नहीं आएगा कि वो क्या बोल रहा है या फिर क्या कह रहा है, उसके बैकग्राउंड में क्या वो दिखाना चाह रहा है। आपको कई बार उसको बुक्स भी दिखानी पड़ सकती हैं, कुछ भी ऐसा, ऐसा मैटर्स का भी, तो आपको एच डी वेबकैम होना उसमें बहुत ज़रूरी है। तो और उसमें एक और चीज़ होनी चाहिए दोस्तों, उसका जो Processor है बेसिकली पावर्ड बाय इंटेल होना चाहिए। आप ए एम डी वगैरह ना लें, उसमें आप अगर Student हैं तो आपको मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप उसमें इंटेल का ही लें, Processor जो होगा उसमें इंटेल का ही लें, कोर आई फाइव सीरीज़ या आई थ्री सीरीज़ जो लेटेस्ट जनरेशन होगी वो ही परचेज करें। तो बेसिकली Students के लिए ये अब बेसिक स्पेसिफिकेशंस है जिसमें आप अगर आप Student हैं तो आप उसमें ये स्पेसिफिकेशन सारी हों तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। और दूसरी तीसरी दो, दोस्तों है Entertainment Use, जो Entertainment के शौकीन हैं और आपको अच्छी ऑडियो या अच्छी वीडियो आउटपुट होने के लिए क्या क्या Laptops में बेसिक आपकी स्पेसिफिकेशन होना ज़रूरी है। पहली तो ये दोस्तों, उसमें जो ग्राफिक कार्ड होगा वो इंटीग्रेटेड हो तो होना ही चाहिए बेसिकली, क्योंकि अगर Laptop में देखा जाए तो एक्सटर्नल इंटरनेट अपना जो ग्राफिक कार्ड होता है उसकी कंपेटिबिलिटी नहीं होती है मोस्टली, पर जो मिनिमम इसकी है वन जी बी की, आजकल सभी में आ रही है बेसिकली, बट अगर वो एनवीडिया का दे रहे हैं तो वो वेल एंड गुड है, वो होना बहुत ज़रूरी है। One G B minimum minimum graphic card की रिक्वायरमेंट हो Entertainment अगर यूज़ करते हैं Entertainment शौकीन लोगों के लिए। और उसकी दूसरी चीज़ दोस्तों, उसमें फुल एच डी स्क्रीन होनी चाहिए। एच डी स्क्रीन में नहीं चलेगा, आपको मज़ा नहीं आएगा, आपको उसमें फुल एच डी स्क्रीन का डिस्प्ले आउटपुट होना चाहिए। और तीसरी चीज़ दोस्तों, उसमें जो रैम है वो आठ जी बी रिकमेंडेड है, क्योंकि अगर फोर जी बी पे जाएंगे तो पिक्सल्स फट सकते हैं कई बार आपके एच डी वीडियो या उसमें वीडियो चलाते हैं तो वो काफ़ी हाई परफॉर्मेंस की उसमें ज़रूरत पड़ती है, तो उसमें eight G B RAM minimum recommended है। और उसमें बैटरी बैकअप भी बहुत होना अच्छा ज़रूरी है उसमें है, क्योंकि अगर आप देखें, अगर आप बेड पे बैठ के भी अगर उसको Laptop चलाना चाहें तो आपको मिनिमम फोर फाइव आवर्स का मिनिमम बैकअप होना ज़रूरी है, जिससे आप दो एक दो फिल्में तो आराम से देख सकें उसके अंदर। और जो उसका स्क्रीन है उसकी I P S AMOLED ज़रूर होना चाहिए। I P S AMOLED AMOLED का मतलब होता है बेसिकली अगर आप किसी भी एंगल से अपने Laptop की स्क्रीन को देखते हैं तो उसमें सारा आपको क्लियर दिखेगा, हर एक एंगल से बिल्कुल वही सेम आपको कलर्स की दिखेगी, कुछ नेगेटिव जैसा नहीं दिखेगा उसमें, आपको हर एक एंगल से आपको सिमिलर ही दिखेगा। और उसमें लास्ट चीज़ जो है, उसमें जो अपनी हार्ड डिस्क है वो वन टी बी मिनिमम होनी चाहिए, क्योंकि आप इसमें आप फुल एच डी वीडियो चलाने वाले हैं तो फुल एच डी का जो बेसिक साइज़ होता है वो काफ़ी हाई जाता रहता है, तो वन टी बी मिनिमम उसकी हार्ड डिस्क होनी ज़रूरी है। तो ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं अपनी Entertainment Use के लिए, Laptops के लिए, जिसको आप ध्यान में रखते हुए आप उसको परचेज़ कर सकते हैं Entertainment Laptops को। और उसमें अगर बिज़नेस और आप वर्क की बात करें तो बिज़नेस वाले जो बंदे होते हैं, पर, जो पर्सनस होते हैं, उसको काफ़ी कह लीजिए उसमें काफ़ी ब्रांडिंग का भी रहता है कि ब्रांड भी अच्छा होना चाहिए, वो भी बिल्कुल होना चाहिए। तो हम इसमें वो देखते हैं आगे जाके। अभी अभी इसमें जो होगा आपका पहला तो वो अट्रैक्टिव और स्लीक डिज़ाइन होना चाहिए, क्योंकि आपने किसी के साथ बैठना है या आप, आपको किसी को प्रेजेंटेशन देनी है तो आपका Laptop ही अच्छा नहीं होगा तो आपकी आपकी कह लो आउटलुक अच्छी सी नहीं लगेगी आपकी भी, और आपकी आपके स्टेटस का भी मैच नहीं करेगा। तो आपकी उसकी Laptop की जो लुक्स है वो अट्रैक्टिव और स्लीक पतला सा होना चाहिए, काफ़ी अच्छा दिखना चाहिए। और दूसरी बात करें तो उसमें जो Processor हो minimum core i five two point eight giga hertz से ऊपर ही हो, जो बूस्ट करता है थ्री पॉइंट वन तक जाएगा, और वो लेटेस्ट जनरेशन का हो तो मच बेटर है। और उसमें तीसरी चीज़ जो मिनिमम रैम की रिक्वायरमेंट है वो एट जी बी है। अब इसमें एट जी बी रैम होनी ज़रूरी है। और उसमें या तो one eighty two one twenty eight G B की एस एस डी हो, सॉलिड स्टेट ड्राइव हो, या फिर वन टी बी की एच डी डी हो। सॉलिड स्टेट ड्राइव बेसिकली दोस्तों काफ़ी हाई परफॉर्मेंस के लिए यूज़ होती है। इसकी जो डाटा ट्रांसफ़र रेट होता है काफ़ी हाई होता है एच डी डी के मुकाबले, पर ये कॉस्टली भी होती है, पर ये होना बहुत ज़रूरी है उसके अंदर। और अगर उसमें ब्रांड्स के लेके बात करें, जैसे मैंने आपको बताया था अभी ऊपर सबसे पहले कि ब्रांड्स का क्या होना ज़रूरी है, बिल्कुल होना ज़रूरी है। अगर वो apple जैसा ब्रांड हो तो क्या कहने, और hp, dell, lenovo ऐसे ऐसे भी चलेंगे, बट अगर apple का हो तो बहुत ही बेटर है। ये होना बहुत ज़रूरी है बिज़नेस वाले बंदों के लिए। और उसमें जो ग्राफिक्स की रिक्वायरमेंट है वो minimum two G B integrated होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको प्रेजेंटेशन देनी होती है, आपको पी पी टी चलानी होती हैं, एनिमेशंस भी बहुत सारी चलती हैं, तो उसमें अगर ग्राफिक कार्ड ही नहीं होगा तो वो हैंग कर जाएगा। ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स होनी बहुत ज़रूरी है एक बिज़नेस वाले बंदे के लिए। जो बिज़नेस वाले पर्सन हैं उनको ये सारी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं उनके लिए, अगर आप Laptop देखना जा रहे हैं मार्केट में तो। और एक और चीज़ बची है दोस्तों, अगर Laptop अब हम बात करें, हमने ट्रैवल ज़्यादा करते हैं और हमें रखने में भी काफ़ी छोटा होना चाहिए, तो उसके लिए क्या कौन से Laptop आपको रिकमेंडेड है। तो पहली बात तो देखो दोस्तों, उसमें ईजी टू कैरी होना चाहिए। जैसे कि आप ये नहीं होना चाहिए कि आप इतना भारी सा कैरी कर रहे हैं, आपसे उठाना नहीं जा रहा, फिर आप उसको बेचने को करते हैं, यार ये तो बहुत भारी है, मैंने इतना भारी कैसे ले लिया, मुझे तो हल्का सा चाहिए था। तो आपको बेसिकली उसमें पहले ये देखना कि उसका लाइट वेट हो काफ़ी, और उसमें छोटा पतला सा स्लिम सा हो, और उसको कैरी करना बहुत ईजी हो, पहली बात तो। <clears throat> उसमें दूसरी बात यह है कि वो टू इन वन हो तो मच बेटर है। टू इन वन मतलब आजकल मार्केट्स में बहुत सारे ब्रांड्स के Laptops अवेलेबल हैं, जैसे वो Laptop बन जाते हैं और वो एक टैबलेट अपना टैबलेट्स भी बन जाते हैं, और उसको चलाना बहुत ईजी है। टैबलेट इस करके बन जाता है क्योंकि उसका सी पी यू उसकी स्क्रीन में ही इनबिल्ट होता है बेसिकली, तो वो आप उसका touch touch and type use कर सकते हैं एज अ स्क्रीन में ही, तो वो एज अ टैबलेट ही यूज़ करेंगे आप उसको Laptop को। और तीसरी बात उसमें notebook PC. Notebook PC basically छोटे से होते हैं, जिसमें राइटर रूटर नहीं लगता, वो लिखने में भी स्लिम होते हैं और वो छोटा साइज़ में होते हैं, ग्यारह से लेकर चौदह इंच के बीच में आ जाते हैं। ग्यारह का हो तो मच बेटर है ट्रैवल Portability के लिए। मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि ग्यारह पॉइंट वन इंच की स्क्रीन का Laptop आपके लिए मच बेटर है अगर आप ट्रैवलिंग ज़्यादा कर रहे हैं तो। और उसका बैटरी बैकअप होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, छः से सात घंटे बैटरी बैकअप होना मिनिमम बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि आप बाहर सारा दिन बाहर रहने वाले हैं, आपको यूज़ करना है ट्रैवलिंग पे, गाड़ी में आप उसको बसेज में यूज़ कर रहे हैं, ट्रेन में यूज़ करेंगे, कहीं भी यूज़ करेंगे, तो आप उसको बैटरी बैकअप होना ऑब्वियसली बात है इसका बहुत ज़रूरी है। और तीसरी चौथी बात दोस्तों, उसकी एक वेबकैम होना उसमें एच डी का बहुत ज़रूरी है। एच डी वेबकैम होना बहुत ज़रूरी है। आप वायरलेसली इसमें बात करना चाहते हैं किसी से, आपको उसमें एच डी वेबकैम होना बहुत ज़रूरी है, जो सेवन ट्वेंटी पी का हो ज़रूर, और उसको आपको अच्छी कॉन्फ्रेंसिंग मिलेगी, उसमें आप स्काइप पे बात कर सकते हैं ईज़िली। तो उसमें एक और चीज़ हम ऐड कर लेते हैं, जैसे अट्रैक्टिव डिज़ाइन होना तो बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपको लुक में फील नहीं आएगा तो आप उसको, आप उसको अच्छा नहीं लगेगा बेसिकली आपने, क्योंकि बाहर लेके घूमेंगे तो उसको आप अट्रैक्टिव डिज़ाइन होना उसका बहुत ज़रूरी है। और अब हम बात करेंगे Gaming Use के लिए। अब जो Gaming Use के हम बात कर रहे हैं यार, तो Gaming लवर्स के लिए तो एक पहली बात तो ये होती है कि अगर उसमें रैम ज़्यादा हो, इससे भी ज़्यादा हो, ये मिनिमम रैम की रिक्वायरमेंट है दोस्तों, ये मिनिमम है, इससे कम में काम नहीं चलने वाला। अगर आप हाई एंड Gaming का शौकीन रखते हैं तो इससे कम में आपका काम नहीं चलेगा। जैसे एट जी बी की बात करें, एट जी बी आपके लिए रिकमेंडेड है बेसिकली, तो सिक्सटीन जी बी हो तो मैं तो कहता हूँ मज़ा ही आ जाएगा। अगर एट जी बी मिनिमम रिकमेंडेड होना Gaming वाले बंदों के लिए बहुत ज़रूरी है। उसमें two fifty six G B की एस एस डी हो या फिर टू टी बी की हार्ड डिस्क हो, ये दोनों ही हो, मेरा कहने मेरे मायने तो दोनों ही होंगी तो मज़ा ही आ जाएगा। जैसे two fifty six G B का आप डाटा स्टोर करने के लिए रख लीजिए, Gaming की एप्लीकेशन उसमें इंस्टॉल करिए, जिससे आपको हाई परफॉर्मेंस मिलेगी, आउटपुट आपको ट्रांसफ़र रेट भी हाई मिलेगा। और टी बी अपनी हार्ड डिस्क जो है उसको आप अपने दूसरी मूवीज़ के लिए या फिर अपने सॉन्ग्स के लिए, डॉक्यूमेंट्स के लिए रखें। और अपनी जितनी भी हाई एंड आपने जितना भी हाई एंड एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है वो अपने एस एस डी में इंस्टॉल करें। और तीसरी चीज़ दोस्तों, उसमें जो फुल एच डी स्क्रीन होनी चाहिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको Gaming का आउटपुट का मज़ा नहीं आएगा। फुल एच डी स्क्रीन होनी बहुत ज़रूरी है उसकी। और जो उसका Processor होगा वो बेसिकली तो इंटेल का होना चाहिए, कोर आई सेवन और थ्री पॉइंट ज़ीरो से अप, अप जो बूस्ट करेगा वो। और लेटेस्ट जनरेशन आजकल सेवन जनरेशन चल रही है दो हज़ार सेवनटीन में फेब में, तो इसके लिए आपको यही रिकमेंडेशन होगी कि आप इंटेल का ही Processor उसमें यूज़ करें, इंटेल का ही हो, ए एम डी का ना करें, आपको Gaming का मज़ा बिल्कुल भी नहीं आने वाला। और आप इंटेल का ही जो इंटेल आउटपुट दे सकता है आपको, वो पीसी में किसी भी Processor से आपको आउटपुट नहीं मिल सकती। तो basically Intel i seven processor three point zero giga hertz का होना बहुत ज़रूरी है लेटेस्ट जनरेशन का। और उसमें हम यही रिकमेंड करेंगे कि बेसिकली उसमें जो ग्राफिक कार्ड होगा एनवीडिया का G E force nine twenty M X two G B का होना बहुत ज़रूरी है। इससे कम में आपको ए एम डी वाला ग्राफिक कार्ड नहीं चलेगा। उसके अंदर आपको मिनिमम Gaming का जो अपना आनंद उठाना है तो उसमें एनवीडिया का G E force nine twenty M X graphic card होना बहुत ज़रूरी है। और उसमें एक और हम चीज़ देखते हैं, उसमें बैकलाइट की कीबोर्ड ये बहुत रेयर Laptops में मिलती है, पर अगर आप देखें कि अगर आप इतना कॉस्टली, ये बेसिकली Budget में नहीं आएगा दोस्तों, Gaming Laptop की हम बात कर रहे हैं, ये Budget में नहीं आने वाला। बैकलाइट कीबोर्ड का आप ये होता है मतलब जैसे कि आप टच टच एंड टाइप करेंगे तो उसमें लाइट कीबोर्ड के अंदर लाइट चलती हैं, जिससे आपको बहुत कन्वीनियंट हो जाता है आपको टाइप करना या देखना, कीज़ को देखना, तो वो होना इसमें बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों इसी ये आपको सारा समझ आ गया होगा, होप करता हूँ, आशा करता हूँ कि आपको सब समझ आया होगा कि आपको अपनी नीड्स के हिसाब से कैसे Laptop की परचेजिंग करनी है। और दोस्तों अगर आपको इसको वीडियो इस वीडियो इसको टॉपिक को लेकर कोई भी क्वेश्चन क्वेरी होगी तो आप नीचे comment section में जाके आप पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इसको लाइक करिए एंड शेयर करिए, और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।